नमस्कार स्टूडेंट्स, एक बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है Supreme court of India की तरफ से। हिमाचल स्टेट में आपको भी पता है कि जेईएन को लेकर के तमाम तरह के विवाद चल रहे थे कि हिमाचल का हाई कोर्ट, हिमाचल प्रदेश का हाई कोर्ट ने कह दिया था कि JE पोस्ट के लिए बीटेक के एस्पिरेंट्स एलिजिबल नहीं हैं, परंतु उसी चीज़ को Supreme court में क्लेम किया गया तो Supreme court ने अलाउड कर दिया है कि बीटेक या हायर डिग्रीज के लोग लोअर पोस्ट पे एलिजिबल हैं। तो ओवरऑल ये है कि Supreme court का डिसीजन आपको भी पता है किसी भी मैटर पे आता है तो वो आपका कहीं ना कहीं एक कानून बन जाता है। आइदर आप किसी भी स्टेट के लिए हो, चाहे आपका यूपी हो, चाहे एक्स वाई जेड कोई भी स्टेट हो। अब ये इस डिसीजन के बाद इंपैक्ट ये होगा कि हर एक स्टेट में, हर एक सेंट्रल लेवल की जॉब में कहीं ना कहीं डिप्लोमा के जितनी भी वैकेंसीज निकलती है वहां पे अभी तक तो क्या था कि रिस्ट्रिक्शंस थे, लेकिन अब वो रिस्ट्रिक्शंस हट जाएंगे। तो ये बहुत बड़ा एक डिसीजन है Supreme court का। अब मैं इस पे तो ज्यादा बहस नहीं करूंगा इस मुद्दे पे कि ये डिसीजन सही है या गलत है। देखिए अपने अपने तर्क वितर्क हैं, बट हाँ आपके क्या राय हैं वीडियो के नीचे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बट मैं इतना ही सजेस्ट करना चाहता हूं एक टीचर होने के नाते, मेरा तो सजेशन ये है यार कि मैं, मेरी अंतरात्मा ये है कि बीटेक के लिए सेपरेट पोस्ट निकालना निकालना एक्चुअल में ऐसा हो क्यों रहा है, क्योंकि बीटेक लेवल पे पोस्ट ही नहीं निकाल रहे। ग्रेजुएट लेवल पे ना तो ए की वैकेंसी आ रही है ज्यादा, ना ही आपकी पब्लिक सेक्टर की, ना ही सेंट्रल लेवल पे। सरकार की मंशा यह है कि भैया बीटेक के एस्पिरेंट्स के अच्छे खासा टैलेंटेड लोगों को JE बना दो, उनका ग्रेड पे कम कर दो, उनको कम सैलरी में काम करवा दो। अब ये मंशा सरकार की है। बाकी मैं अगर एक टीचर हूं, मैं आपसे अगर कहूं तो मेरे हिसाब से होना यह चाहिए कि JE के लिए सेपरेट पोस्ट आए, बीटेक के लिए अलग पोस्ट आए, JE का ग्रेड पे अलग हो, बीटेक का ग्रेड पे अलग हो, दोनों का वैकेंसी आपका सेपरेट हो, जिससे कि चांसेस ऑफ सिलेक्शन आपका दोनों का अलग अलग होना चाहिए। मेरा ये ओपिनियन है, लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब सबके लिए वैकेंसी कहीं ना कहीं क्या आए, अलग आए। अब ये भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि अब बीटेक के लिए वो वैकेंसी निकालेंगे नहीं, तो बीटेक के इतने सारे ग्रेजुएट बच्चे जाएंगे कहां? ये भी समस्या है हमारे देश में। अब मैंने तो आपको पूरे वीडियो में बता ही दिया कि सरकार चाह क्या रही है। ठीक है, ओवरऑल Supreme court ने ये मोहर लगा दिया है, तो आपकी क्या राय है आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ओवरऑल बस यही मुझे एक इन्फॉर्मेशन देना था। इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा आने वाले अपकमिंग JE एग्जामिनेशन में, क्योंकि बहुत सारे स्टेट लेवल के ऑर्गेनाइजेशन ऐसे हैं जो अभी भी JE पोस्ट के लिए बीटेक के स्टूडेंट्स को अलाउड नहीं करते हैं, लेकिन ठीक है आने वाले समय में हो सकता है वो करें। ओके, और उनके फैसले का कोई भी चैलेंज कर सकता है दोस्तों। तो ये एक छोटा सा अपडेट था। बाकी ठीक है, आप लोगों को हमारा इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आप लोग बताइएगा। और इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए, चाहे आपका JE हो चाहे AE हो, Engineers Adda आज के लिए कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन आपको AE JE की लाइव क्लासेस आपका शुरू कर रहा है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक है, अड्डा के ऐप पे वो क्लासेस आपकी चलेंगी, उसका जाकर के आप एक्सेस ले सकते हैं दोस्तों। शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत आप लोगों को। ठीक है, okay, bye bye, take care. Information कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, लाइक करते रहिए।